हलो एब्रीबन कैसे हैं आप सब आज बनाने जारी हो बहुत प्यारा डोरमेट जिसके लिए देखिए मैंने ओल्ड साड़ी ले हुई है जो दो कलर की हैं आप प्रेंटेड भी ले सकते हैं हमने इसमें प्लैन साड़ियां ली हैं और देखिए इनको मैंने लंबाई में कट कर लिया है करीब इसकी चोड़ाई तीन इंचोगी लंबाई जितनी थी साड़ी की वह मैंने ले लिए है और देखिए अब हम एक शिप्टी पिं लेंगे एक क्रॉनर पर इसको हम लगा लेंगे इस तरह से देखिए यह मैंने लगा लिया दूसरा इसका क्रॉनर और ऐसे लपेटेंगे यहां पर हम एक रिंग बनाएंगे तो यह देखिए आप देखिए यहां पर हम इसमें इसके अंदर से ऐसे करके देखिए इसको हम निकाल लेंगे ऐसे नॉट लगाएंगे इस तरह रहेगा यह यहां पर हम आठ नॉट लगाएंगे इसमें इस राउंड को कम्प्लीट करेंगे यह देखिए यहां पर आठ नॉट लगा ली है मैंने अब देखिए हर एक नॉट पर हम एक बार नॉट लगाएंगे इस तरह इसे इसको हम ऐसे ही कम्प्लीट कर लेंगे यह देखिए यहां पर दो राउंड पूरे complete हो गए अब देखिए दूसरे color की पट्टी लूँगी मैं और देखिए यहां से मैं इस तरह से बनाँगी यह देखिए पहले एक knot यह देखिए अब बापस इसी मैं से एक knot और बनाएंगे आप देखिए इसी के उपर से हम दो knot और बनाएंगे देखिए एक अब एक और ऐसे देखिए अब इसको हम यहां पर ऐसे जॉइंट करेंगे अब एक बार हम और इसी मैं से बनाएंगे अब दो बार और इसके उपर से बनाएंगे देखिए करके यह देखिए अगले में हम यहां पर ऐसे जॉइंट कर लेंगे इस तरह से पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे यह देखिए यह राउंड मैंने कंप्लीट कर लिया अब देखिए चहां पर मैंने इस राउंड को एंड किया है वही से हम दूसरे कलर की पट्टी लेंगे और इस में से सेम रो रिपीट करेंगे जिस तरह से अभी मैंने बनाई है उसी तरीके से हम इसको बनाएंगे यह देखिए एक बार बनाया बापस ऐसे इसी में से बना लिया अब इसके ऊपर हम दो नॉट और बनाएंगे देखिए ऐसे आप देखिए यहां पर हम इसको ऐसे अब बापस हम यही से बापस उसी जगे से एक नोट और बनाएंगे यह देखिए अब इसी में से हम दो नॉट और बनाएंगे इसके ऊपर यह देखिए आप देखिए यहां पर हम इसे ऐसे जगेंट करेंगे इसमें हम एक बार और इस तरह से इस राउंड को भी हम कंप्लीट कर लेंगे यह देखिए इस राउंड को मैंने यहां पर कंप्लीट कर लिया आप देखिए इस पट्टी को हम ऐसे नीचे कर देंगे और इस बिलू बाले से पहले हम दो नॉट बनाएंगे यह देखिए बापस इसे में से एक बार और और बनाएंगे यह देखिए इस राउंड को मैंने यहां पर कंप्लीट कर लिया अब देखिए हम बिलू कलर की पट्टी लेंगे तो यह वाली पट्टी हम ने ऐसे कर दी जहां पर हमने इसको end किया है देखिए तो वहीं से अब हम ऐसे यह देखिए दो नौट पहले बनाएंगे यह देखिए एक बार बनाई बापस उसी में से यह देखिए दो बन गए अब इस में से हम चार और बनाएंगे पहले हम यहां पर दो दो डाल रहे थे अब हम एक दो तीन और देखिए यह चार यहां पर इसको हम ऐसे जोइंट कर लेंगे यह देखिए इस तरह से अब बापस हम इसी में से एक नौट और बनाएंगे अब देखिए हम चार इसके ऊपर बनाएंगे एक एक करके एक दो तीन और चार अब देखिए यहां पर इसको ऐसे अटेच करेंगे अब देखिए ऐसे ही हम इस राउंड को पूरा करेंगे यह देखिए इस राउंड को मैंने कम्प्लीट कर लिया और देखिए यहां पर मैंने चार नौट डाली अब हम छे नौट डालेंगे यह दो दो नौट बढ़ाते हुए आप अपने एसाप से इसको बड़ा कर सकते हैं जितना बड़ा चाहिए तो देखिए यहां पर हमने यह ब्लू से एंड में यह नौट लगाई है तो यहीं से हम इसको थोड़ा सा ऐसे कर देंगे और पिंक कलर से नौट लगाएंगे यह देखिए इसको हम ऐसे कर लेंगे यहीं से हम स्टार्ट कर लेंगे बापस तो देखिए एक नौट लगाई मैंने यह देखिए एक लग गई बापस हम इसी मैंसे दूसरी लगा देंगे अब हम यहाँ पर छे नौट डालेंगे एक दो तीन अदेखिए चार पाँ और देखिए यह च्छे और देखिए अब हम इसको यहाँ पर ऐसे जोइंट करेंगे यह देखिए इस तरह से यह बढ़ता जाएगा और यहाँ पर बापस हम एक नौट और बनाएंगे उसके बाद हम यहाँ पर छे नौट और डालेंगे यह देखिए यह दो हो गए और छेवाँ डालके फिर इसको हम यहाँ पर जोइंट करेंगे फिर इस तरह से ऐसे करते हुए इसको हम कंप्लीट करेंगे झालेंगे